जब फरजी सड़यंत्र किया जाएगा तो जब देस की परिस्थितियां अलग है तो नई परम्पराइं भी पैदा हो रही है एक विशेश परिस्थिती में अर्विन केजरिवाल को इस्तिफा देना पड़ा दिल्ली के मुख्यमंत्री की कुर्सी ये कुर्सी अर्विन के जरिवाजी की है दिल्ली से आज एक ऐसी तस्वीर सामने आई है जो शायद आज तक देश में कहीं नहीं देखी गई मुख्यमंत्री का पदभार समारते हुए दिली की मुख्यमंत्री आतीशी के साथ एक दूसरी कुर्सी रखी गई थी सवाल अब ये उठाए जा रहे है कि क्या ये उस पद की गरीमा को ठेस नहीं पहुचा था और क्या उस पद को लेकर अगर दूसी कुर्शी रखी जाती है तो फिर विधान सवा से ही पहले स्तीफा देते हैं बीजेपी सवाल उठा रही है अब पद की गरीमा बीजेपी को और क्या करना चाहिए अरविन केजरिवाल के जेल से आने के बाद जब उन्होंने इस तीफे का ऐलान किया उसके बाद बीजेपी के अब सवाली उठाने के लिए बचा है वो दो साल से मुंगरी लाल के सपने देख रही थी इतना सड़ी अंतर किया चुने हुए मुक्मंतरी को उठा के जेल में डाल दिया निताओं को सबको उठा उठा के जेल में डाल दिया सब बाहर आ गए तो भारती जनता पार्टी के पास सब कुछ बचा नहीं है वो सवाली उठाएगी आगे भी पांच साल क्योंकि दिल्ली की जनता के दिलों में अर्विंद केजरिवाल जी के लिए जगा है वो पर्मानेंट जगा है दिल्ली के अंदर दो मुख्यमंत्रियों के दिलों की जगा आज बन चुकी है आतिसी जी ने दो मुख्यमंत्रियों की जगा मतलब एक अर्विंद केजरिवाल जो आने वाले हैं इनका दिल्ली की जनता इंतजार कर रही है और चुनाव तक के लिए आतिसी जी जो इस काम को आगे बढ़ा रही है तो मतलब आप अभी ये कहना चाहते हैं कि अर्विंद केजरिवाल भी मुख्यमंत्रियों आतिसी भी मुख्यमंत्रियों दिल्ली की जनता के दिलों में अर्विन केजरिवाल मुखमंतरी हैं और उनको और प्रचंड बहुमत से उलाना चाहती है लेकिन चुछि अर्विन केजरिवाल जी ने ये कहते हुए इस्तिफा दे दिया कि चुछि जब तक जनता ये मैंडेट नहीं देती है तब तक मैं दिली के लोगों के दिलों का आदिसी जी का जो ये भावना एक भावनात्मक मैंटर है लेकिन उसी भावना को आदिसी जी ने इसके माद्यम से अभी वक्त किया है रही बात चुनाव तक कि लिए जो दाईतों कैबिनेट को मिला है उस काम को हम पूरा करेंगा आप भी क्लिए जएगा यहां नहीं हृटियान जिए जब फरजी शडीयंत्र किया जाेगा को जब देश की परिस्थितितिronicमें अलग हैं तो नई परंपराय भी पैदा हो रही हैं एक विसेश परिस्थितिय में अरवण केजरिवाल को इस्तिफ Mage के देना पड़ा तो वो आतिसी जी की भावना है जिसको उन्होंने विक्त किया है जहां तक संबैधानिक कानूनी जिम्मेदारी की बात है उसको हम लोग चुनाओं तक निर्वन करेंगे अच्छा अभी एक मुद्दा ये भी रहा है कि कैविनेट पांच महिने से नहीं हो पाई तो अभी आपका एजन्डा क्या होगा पहले कैविनेट कराना और उसके बाद में प्रात्मिक्ता कौन कौन सी होगी आदकी जो जो काम अर्विन के जिर्वाल जी ने सुरू किया था उन कामों को पूरा करना ही हमारी प्रात्मिक्ता है जैसे मैला समान ने दी है बुजर्गों प्लान हम गोसित करेंगे और उसके इनुसार दिल्ली के लोगों के साथ मिल करके पूरी सक्रियता से काम करेंगा पाल ना हमाई साथ थे जो बीजेपी के सवालों का जवाब भी दे रहे थे और साथ ही अपनी सरकार की प्रात्मिक्ता भी दो मैंने दिल्ली के मुख्यमंत्री का कार्यभार सम्हाला है जिम्मेदारी सम्हाली है आज मेरे मन की वोही व्यता है जो भरत जी की थी जब भगवान श्रीराम 14 वर्ष के लिए अयोध्या से वनवास पे गए और भरत जी को अयोध्या का शासन संभालना पड़ा जिस तरह भरत जी ने 14 साल तक भगवान श्रीराम की खणाओ रखकर अयोध्या का शासन संभाला उसी तरह से आने वाले चार महीने के लिए मैं दिल्ली सरकार चलाऊंगी भगवान श्रीराम ने अपने पिताजी द्वारा दिये गए एक वचन को निभाने के लिए 14 साल का वनवास स्विकार किया इसी लिए हम भगवान श्रीराम को मर्यादा पुर्शुर्तम कहते हैं उनकी जिन्दगी हम सब के लिए मर्यादा और नेतिक्ता की एक मिसाल है दिल्कुल उसी तरह अर्विंद केजरिवाल जी ने इस देश की राजनीती में मर्यादा और नेतिक्ता की एक मिसाल कायम की है पिछले दो साल से भारती जन्ता पार्टी ने अर्विंद केजरी वाल जी पर कीचर उचालने में कोई भी कसर नहीं छोड़ी उन पर जूटे मुकदमे लगाए उनको गिरफतार किया उनको छे महीने तक जेल में रखा जब अर्विंद केजरी वाल जी को सुप्रीम कोट ने जमानत दी तो उन्होंने कहा कि अर्विंद केजरी वाल जी की गिरफतारी एक दुर्भावना के तहत हुई है शायद कोई भी और नेता होता तो मुख्यमंत्री की कुरसी पे बैठने से पहले दो मिनट भी नहीं सोचता लेकिन अर्विंद केजरी वाल जी ने कहा कि मैं तब तक मुख्यमंत्री की इस कुरसी पे नहीं बैठूँगा जब तक दिल्ली के लूग उनकी इमांदारी पर भरोसा नहीं दिखाते है और उन्होंने मुख्यमंत्री पज्से इस्तीफा देदिया लेकिन दिल्ली के मुख्यमंत्री की कुरसी ये कुरसी अर्विंद केजरीवाल जी की है मुझे पूरा भरोसा है कि फरवरी में चार महीने में जो आने वाले चुनाव हैं दिल्ली के लोग अपने प्यार के साथ, अपने आशिरवाद के साथ, अपने भरोसे के साथ फिर से अर्विन केजरिवाल जी को मुख्यबंतरी की कुरसी पर बठाएंगे तब तक ये कुरसी इसी कमरे में रहेगी, अर्विन केजरिवाल जी का इंतजार करेगी मैं आतिशी इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगी मैं मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक और शुद्ध अंतर करण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय यां पक्षपात, अनुराग यां द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार न्याई करोगी मैं मैं आतिशी ईश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे मुख्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्याथ होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जब कि ऐसे मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वाहन के लिए ऐसा करना अपेक्शित हो मैं प्रत्यक्ष अध्वा प्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करो